प्राइमरी की होता है चाइल्ड में आप उसे रैफर कर रहे हैं अब इंसर्ट के ओपर रिफरेंशल इंटेग्रिटी का मतलब ये है कि आप पहले पेरेंट में डाइटा को दाखल करेंगे तो उससे रिलेटेड डाइटा आप चाइल्ड में दाखल करेंगे مثلاً अगर आप एक पेपर जो है वो दाखल करना चाहते हैं और टेबल के अंदर और उस कस्टमर का रिकॉर्ड पेरेंट टेबल में मौजूद नहीं है तो आप उसे नहीं कर सकते तो इसका मतलब कि है पहले आपको कस्टमर क्रीएट करना पड़ेगा पेरेंट के अंदर और उसके बाद आप उसको ओर्डर जाना वो जनरेट कर सके इसी तरह आप बात करने डिलीट करने की अब आप एक customer के order को delete करना चाहते है या एक student है उसकी issue की हुई books को आप delete करना चाहते है अगर आप उस student को पहले delete कर देंगे parent में से तो child के अंदर मौझूद तमाम related records जो हैं वो जाया हो जाएंगे सारे के सारे तो delete करने के उपर referential integrity constraint क्या enforce करना है कि जी child में से पहले delete किया जाएगा और parent में से बाद में delete किया जाएगा यहां पर बात करते हुए मेरे जहन में एक बात और आगी कि उसे कहते हैं जी orphan records और फन रिकॉर्ड अगर आप referential integrity constraint को violate करेंगे तो आपकी database में जो नक्स पैदा हो सकता है जो खामी इसमें आ सकती है वो orphan records की आएगी कि आपने एक ऐसे parent record को delete कर दिया जिसके child record exist करते थे ठीक है तो उसका मतलब है essay child का reference खत्म हो गया तो essay records जिनका parent record में reference मौझूद नहीं है या delete कर दिया गया है essay records को database के अंदर orphan records जो है ना वो कहा जाता है जो है